नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम SSC CGL 2020 में पूछे गए सारे टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस के प्रश्न करने वाले हैं। अच्छे क्वेश्चंस हैं और सारे इसी टाइप के आपके आने वाले जो एग्जाम्स हैं लाइक CGL 2021, CHSL 2021, उन सब में भी इसी टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो आप लोग इन क्वेश्चंस को एक बार रिवाइज कर लेना और अच्छे क्वेश्चन जहाँ दिखेंगे वहाँ मैं कह दूँगा नोट कर लेना। सारे क्वेश्चन बेसिक के साथ साथ जहाँ मुझे लगेगा कि जो जहाँ ट्रिक की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है वहाँ पे ट्रिक भी करवाई जाएगी। और बाकी आप ये मान के चलो कि मैक्सिमम क्वेश्चंस जो होते हैं, अगर आपको हंड्रेड परसेंट स्कोर करना है मैथमेटिक्स में तो आप हर क्वेश्चन को ट्रिक से नहीं कर सकते। कुछ एक क्वेश्चन होंगे जिनमें बिना बेसिक जाने आप नहीं कर सकते, ठीक है। और एक चीज़ ये मानो, बेसिक एक ऐसी रामबाण है जिससे सारे टाइप के क्वेश्चंस हो सकते हैं, लेकिन ट्रिक से सारे टाइप के नहीं हो सकते, ठीक है। तो आपको कोशिश करना है बेसिक सीखने की। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहले प्रश्न में क्या कहा गया, हिंदी अंग्रेजी दोनों में लिखा है। कहा गया यक्स और वाई किसी नदी पर दो बिंदु हैं। बिंदु P और Q सीधी रेखा एक्स वाई को तीन बराबर भागों में विभाजित करते हैं। नदी एक्स वाई के समांतर बहती है और किसी नाव द्वारा एक्स से Q तक और Q की यात्रा में एक्स से Q तक और Y से Q की यात्रा में जो समय लगता है उसका अनुपात चार अनुपात पाँच है। कहा गया कि बोट डाउन स्ट्रीम और जो मतलब नाव की चाल है और धारा की चाल का अनुपात बताना है। समझिएगा प्रश्न को, अगर मैं ड्रा करूंगा तो ज़्यादा अच्छे से समझ पाए। देखो कहा गया एक्स ये बिंदु है मान लो, वाई ये वाला बिंदु है, बोलो क्लियर है। कहा गया पी और क्यू, पी और क्यू जो है वो इसको तीन बराबर भागों में बांटते हैं, यानी पी अगर यहाँ पे है तो क्यू यहाँ पे है। अब ये तीन बराबर भागों में बट गया। कहा गया कोई नाव है एक्स से क्यू तक जाती है। देखो क्या कहा गया, कहा गया river flows along X to Y and the time taken by a boat to row from X to Q and Y to Q, ठीक है, X to Q to Y to Q is four is to five. देखो जो धारा की दिशा है वो ये दिशा है। मान लो बोट की स्पीड एक, बोट की स्पीड बी हो और धारा की स्पीड एस हो, तो एक्स से वाई के डायरेक्शन में अगर जाएंगे तो हमें जो स्पीड मिलेगी वो धारा की दिशा में यानी स्ट्रीम के साइड में मिलेगी, यानी कि डाउन स्ट्रीम स्पीड मिलेगी। यानी अगर हम एक्स से क्यू तक जाएंगे तो हमारी स्पीड जो होगी वो बी प्लस एस होगी, यानी बोट की स्पीड प्लस स्ट्रीम की स्पीड। और वाई से क्यू जब आएंगे तो हम अपोजिट डायरेक्शन में आएंगे धारा के, यानी तब हम बी माइनस एस से आएंगे। कहने का मतलब समझिए कि एक बार धारा की दिशा में जाएंगे एक्स से क्यू तक और फिर वाई से जब क्यू लौटेंगे तो हम बी माइनस एस से जाएंगे। जो दोनों में लगा समय है, आप एक बात बताओ, अगर एक्स वाई पूरी दूरी को थ्री ए माने तो ये वाली दूरी ए हो जाएगी, ये वाली दूरी ए हो जाएगी, ये वाली दूरी भी ए हो जाएगी, क्योंकि तीन बराबर भागों में बांटा है। यानी एक्स से क्यू तक गया तो कितना समय लगा होगा, वो कितनी दूरी तय करी होगी। एक्स से अगर क्यू तक कोई चीज़ आएगी तो टू ए दूरी तय करेगी। इसको किस स्पीड से गई, बी बट्टे बी प्लस एस से। देखो धारा की दिशा में, यानी टू ए को बी प्लस एस से गए।
और ए दूरी यानी वाई से क्यू तक आए कितनी दूरी, ए दूरी, किस स्पीड से, बी माइनस एस से। तो समय क्या हो जाएगा, समय बराबर आपको पता है होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। पहले केस में भी डिस्टेंस अपॉन स्पीड, दूसरे केस में आपने कहा ये भी टाइम है, ये वाला भी टाइम है, यानी ये इतना भी टाइम है, इतना भी टाइम, और इसी टाइम का अनुपात चार अनुपात पाँच दिया गया, यानी आपको टाइम का अनुपात दिया गया चार अनुपात पाँच, यानी इन दोनों का जो अनुपात है वो चार अनुपात पाँच। आपसे पूछा क्या गया, आपसे कहा गया ratio of speed of boat down stream, down stream boat की स्पीड यानी बी प्लस एस, यानी कि डाउन स्ट्रीम स्पीड क्या होती है, बोट की स्पीड प्लस स्ट्रीम की स्पीड। अप स्ट्रीम क्या होती है, बोट की स्पीड माइनस स्ट्रीम की स्पीड। अब आपको अनुपात किसका किसका निकालना है, बी प्लस एस अनुपात रिवर करंट यानी कि स्ट्रीम की स्पीड, ये अनुपात पूछा गया। अब इसी को सॉल्व कर लेना है। देखो ए से तो ए गया कट, बोलो क्लियर है, two times of B minus S, B minus S ऊपर चला जाएगा, बटे में बी प्लस एस, इसकी वैल्यू कितनी हो गई, चार बटे पाँच हो गई। चार दो से कटेगा तो कितना आ जाएगा दो, यानी बी माइनस एस बी बटे एस पाँच, दो अनुपात पाँच हो गया। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, यानी five B minus five S बराबर two B plus two S, यानी three B is equal to seven S हो गया, three B is equal to seven S. यानी कि हम कह सकते हैं यहाँ से कि बोट की स्पीड अगर सात है तो स्ट्रीम की स्पीड तीन है, बोट की स्पीड अगर सात है तो स्ट्रीम की स्पीड तीन है, यानी बी प्लस एस कितना हो जाएगा, सात तीन दस अनुपात स्ट्रीम की स्पीड कितनी है तीन, तो यही पूछा गया। बोलो क्लियर। अब आपको जो समझना है वो ये, आपने कहा जब तीनों बराबर दूरी है तो टू ये गया होगा, अब एग्जाम में कैसे करना है ये समझ आ गया। आपने कहा कि अगर एक्स से क्यू तक गया तो टू ए गया, यानी दो दूरी गया, और वापस आया ए दूरी, गया किस स्पीड से, बी प्लस एस से, आया किस स्पीड से, बी माइनस एस से। जो समय का अनुपात है चार अनुपात पाँच, यानी दूरी दो गुनी जाती है तो चार अनुपात पाँच। देखो पहले दूरी टू ए फिर बाद में ए, यानी टू ए गया और ए गया, पहले टू ए गया बाद में वापस ए वापस आया, तो जब अनुपात है वो समय का वो चार अनुपात पाँच है, यानी अगर यहाँ भी ए गया होता तो दो अनुपात पाँच होता, यानी ए को बी प्लस एस से जाए और ए को बी माइनस एस से जाए तो जो समय का अनुपात है वो दो अनुपात पाँच, तो चाल का अनुपात कितना हो जाएगा पाँच अनुपात दो। यानी आप कह सकते हैं कि बी प्लस एस बटे बी माइनस एस आपको सीधे दे दिया गया पाँच बटे दो। तो यहाँ से आप कह सकते हैं कंपोनेंडो डिविडेंडो, एक बार अंश में हर को जोड़ो तो ये हो जाएगा टू बी, अंश में से हर को घटाओ टू एस, तो पाँच दो सात बटे पाँच माइनस दो तीन, तो बी बटे एस बराबर सात बटे तीन, यानी बोट की स्पीड सात, स्ट्रीम की स्पीड तीन। आपसे पूछा गया था बी प्लस एस यानी दस बटे एस तीन, तो आपका अनुपात आ जाता। ज़्यादा कैलकुलेशन करने की ज़रूरत भी नहीं थी, समझ आ गया। कहा गया 240 मीटर लंबी रेलगाड़ी समान दिशा में 6 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलने वाले व्यक्ति को 9 सेकंड में पार करती है। यानी जो ट्रेन है वो 240 मीटर लंबी है, अगर वो किसी व्यक्ति को पार करती है तो अपने बराबर ही दूरी तय करेगी, यानी वो 240 मीटर, और चूंकि व्यक्ति भी उसी दिशा में जा रहा है तो स्पीड हो जाएगी रिलेटिव। अगर एक एस वन स्पीड से जा रहा है, दूसरा उसके पीछे एस टू स्पीड से समान दिशा में जा रहा है, तो उनकी relative speed S one minus S two हो जाती है। यानी ट्रेन जो 240 मीटर तय करती है वो ट्रेन की स्पीड माइनस इस स्पीड से तय करती है, क्योंकि रिलेटिव स्पीड से तय करती है। कितने सेकंड में? 9 सेकंड।
यहाँ से ट्रेन की स्पीड निकाल लो, 240 metre T minus six speed से 9 सेकंड में, तो यहाँ से आप निकालो तो 240 बटे नौ इसकी स्पीड मीटर पर सेकंड में हो जाएगी, किलोमीटर प्रति घंटे के लिए अट्ठारह बटे पाँच से गुणा कर दोगे, यानी अट्ठारह बटे पाँच से गुणा करोगे तो ये 9 से कटेगा अट्ठारह, पाँच से कटेगा अड़तालीस, यानी टी माइनस सिक्स बराबर छियानवे, यानी टी बराबर एक सौ दो। यानी ट्रेन की स्पीड जो है वो किलोमीटर प्रति घंटे में एक सौ दो आ गई। अब आप एक बात बताओ, आपने कहा एक सौ दो की स्पीड से एक सौ दो किलोमीटर प्रति घंटे उसकी स्पीड आई है, उसको अगर सुरंग को पार करना है तो वो टोटल डिस्टेंस कितनी ट्रेवल करेगी, अपनी दूरी प्लस सुरंग की दूरी, यानी दो सौ चालीस प्लस तीन सौ बहत्तर, तो कितना हो जाएगा छः सौ बारह ट्रेवल करना है मीटर। आपके पास स्पीड किस में, किलोमीटर प्रति घंटे में, तो इसको मीटर पर सेकंड में बदल लो, यानी ये गुणे पाँच बटे अट्ठारह हो जाएगा। इस स्पीड से ट्रेन की स्पीड टी लिखा है, टी टाइम नहीं है, ट्रेन की स्पीड इस डिस्टेंस को पार करना है, आपने कहा डिस्टेंस बटे स्पीड, यानी एक सौ दो गुणे पाँच बटे अट्ठारह, बस छः से काटोगे तीन, छः से कटेगा सत्रह, ठीक है, सत्रह से कटेगा सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह छक्के एक सौ दो, ठीक है, यानी कि छत्तीस तिया एक सौ आठ बटे पाँच बचेगा, काटोगे तो इक्कीस पॉइंट छः हो जाएगा सेकेंड, ठीक है, इक्कीस पॉइंट छः सेकेंड। बोलो क्लियर। अगला प्रश्न, साढ़े चालीस की चाल से चलने वाली एक रेलगाड़ी खंभे को पार करने में चौबीस सेकंड लगाती है, साढ़े चार सौ मीटर लंबे। अब देखो आपने कहा चौबीस सेकंड में वो पार करती है, कितना दूरी, स्पीड कितनी है उसकी, स्पीड है साढ़े चालीस किलोमीटर प्रति घंटे, यानी इक्यासी बटे दो मीटर पर, ओ, किलोमीटर प्रति घंटे। अब इसको मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटे अट्ठारह से कर दोगे गुणा, पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करोगे नौ दूनी अट्ठारह, नौ नौ इक्यासी, यानी पैंतालीस बटे चार मीटर पर सेकंड उसकी स्पीड होगी। चौबीस सेकंड लगते हैं इस इस स्पीड से, ये स्पीड आपकी है, ये टाइम है, तो डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया होगा। आपको मैंने बताया किसी बिंदु को, किसी खंभे को, किसी चीज़ को पार करने के लिए अगर उसकी कुछ डिस्टेंस नहीं है तो ट्रेन अपनी लंबाई के बराबर दूरी तय करती है। चौबीस सेकंड में इस स्पीड से अगर वो पार करती है तो उसकी ट्रेन की स्पीड, ट्रेन की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ट्रेन की डिस्टेंस या ट्रेन की लेंथ जो होगी, ट्रेन द्वारा एक बात बताओ, किसी किसी खंभे को पार करने में कितनी दूरी तय करती है अपनी लंबाई के बराबर, तो उसकी लंबाई कितनी हो जाएगी, टाइम इंटू स्पीड, टाइम कितना समय लगा उस खंभे को पार करने में इंटू स्पीड, तो टाइम दिया गया चौबीस, स्पीड है पैंतालीस बटे चार, तो पैंतालीस बटे चार से कर दो गुणा, तो उसकी स्पीड आ जाएगी, ओ, उसकी ट्रेन की लंबाई आ जाएगी। चार से कटेगा चौबीस छः, और ये पैंतालीस छक्के दो सौ सत्तर, यानी ट्रेन की लंबाई हो गई दो सौ सत्तर। अब दो सौ सत्तर उसकी लंबाई, यानी दो सौ सत्तर को पार करने में उसने चौबीस सेकंड लगाया, ये दिया गया है। देखो दो सौ सत्तर को पार करने में अपनी दूरी के बराबर ही तो चलेगी, अपनी लंबाई के बराबर ही तो दूरी कवर करी होगी खंभे को पार करने में, यानी चौबीस सेकंड में उसने दो सौ सत्तर चला। अब आपसे कहा गया कि साढ़े चार सौ और चलना है, साढ़े चार सौ, दो सौ सत्तर को चलने में चौबीस तो साढ़े चार सौ और, यानी आपको जाना जाना कितना है सात सौ बीस, दो सौ सत्तर को चौबीस में, यहाँ से हम कह सकते हैं नब्बे अगर गई होगी तो आठ सेकंड में, अगर नब्बे मीटर चलने में आठ सेकंड तो नब्बे का कितना गुना है आठ गुना, यानी नब्बे का आठ गुना, देखो दो सौ सत्तर को चौबीस सेकंड में यानी नब्बे को आठ सेकंड में, तो सात सौ बीस को कितने में, आपने कहा नब्बे को अगर आठ सेकंड में तो इसका आठ गुना, तो इसका भी आठ गुना, नब्बे अट्ठे सात सौ बीस, तो आठ अट्ठा चौंसठ, यानी चौंसठ सेकंड लगेंगे। बोलो क्लियर। अगले प्रश्न में देखो कहा कि एक समान चाल से चलते हुए किसी रेलगाड़ी को 370 किलोमीटर की दूरी तय करनी थी। 100 किलोमीटर चलने के बाद कुछ तकनीकी तकनीकी खराबी के कारण रेलगाड़ी अपनी सामान्य चाल से 5 किलोमीटर प्रति घंटा कम चाल से चलती है। रेलगाड़ी 36 मिनट देरी से पहुंचती है। रेलगाड़ी की सामान्य चाल 370 टोटल चलना था, 100 किलोमीटर उसी स्पीड से चली, यानी जो समय में अंतर है वो 270, देखो 100 उसी स्पीड से चली तो जो निर्धारित समय है उतना ही लगा होगा, लेकिन 100 के बाद वो खराब हो गई, यानी अब बची कितनी दूरी 270। 270 को वो पहले एस से जाना था, अभी उसकी में कुछ खराबी हो गई तो उसकी स्पीड 5 कम हो गई, यानी एस माइनस फाइव हो गई, जिसके कारण 36 मिनट की देरी हुई। यानी 270 को एस से जाती तो 36 मिनट कम लगते, अब चूंकि एस माइनस फाइव से जा रही है तो 36 मिनट ज़्यादा लगे। यही कहा रेलगाड़ी की सामान्य चाल यानी एस की वैल्यू पूछेगी। आपने कहा 270 ट्रेवल करना था, एस से ट्रेवल करते, उसी उसी 270 को एस माइनस फाइव से ट्रेवल कर रहे हैं, ठीक है। तो जो समय का अंतर आ रहा है वो 36 मिनट, अब मिनट में जब रहेगा तो किलोमीटर प्रति घंटे में बदल, ओ सॉरी मिनट को घंटे में बदल लेना, तो छत्तीस बटे साठ यानी तीन बटे पाँच घंटे लगे। यही तो हो गया, यही तो हो गया। यानी आपने अब एस की वैल्यू चेक करनी। अब आप क्या सॉल्व करने जाओगे, आपने क्या कहा 270 बटे एस माइनस दो सौ सत्तर बटे एस माइनस फाइव बराबर आया तीन बटे पाँच। अब आप क्या इसको सॉल्व करने जाओगे, नहीं, आपको पता है कि एस और एस माइनस फाइव दोनों इसके फैक्टर हो सकते हैं, या आप सॉल्व करना है तो देखो ऐसे करो, तीन से काट दो, नब्बे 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 हो जाएगा, सॉल्व ही कर लो, ठीक है। नब्बे नब्बे into S minus five minus नब्बे इंटू एस, यानी कितना हो जाएगा, अच्छा हमने गलत लिखा, अगर एस माइनस फाइव से जाएगी तब ज़्यादा समय लगेगा, यानी यहाँ पे एस माइनस फाइव होना चाहिए, ठीक है, और यहाँ पे एस होना चाहिए। तो आपने कहा जब कम चाल से जाएगी तभी तो ज़्यादा समय लगेगा, यानी ज़्यादा कौन सा होगा समय, एस माइनस फाइव वाला, और कम कौन सा होगा एस। अब आपने सॉल्व कर लेना है, सॉल्व करो। आपने कहा यहाँ पे नब्बे नब्बे बटे एस माइनस फाइव माइनस नब्बे बटे एस बराबर एक बटे पाँच, तो यहाँ से सॉल्व करोगे तो हो जाएगा नब्बे पंचे साढ़े चार सौ ऊपर बचेगा, और बटे S into S minus five बराबर हो गया एक बटे पाँच, यानी कितना हो गया साढ़े चार सौ गुणे पाँच, तो इसको साढ़े चार सौ गुणे पाँच को हम पैंतालीस साढ़े चार सौ को पैंतालीस गुणे दस लिख लो और गुणे पाँच, तो पैंतालीस गुणे दस गुणे पाँच यानी पैंतालीस गुणे पचास हो गया, तो पैंतालीस गुणे पचास को पचास गुणे पैंतालीस लिख लो, बराबर S into S minus five. देखो एस बराबर पचास हो गया, देखो पचास इंटू पचास माइनस पाँच पैंतालीस, तो एस बराबर पचास हो गया। यही पूछा गया था आपसे। एक रेलगाड़ी पहले पचहत्तर किलोमीटर की दूरी एक निश्चित एक समान चाल से तय करती है और अगले नब्बे किलोमीटर की दूरी सामान्य चाल से दस किलोमीटर प्रति अधिक की औसत चाल से तय करती है। यदि यात्रा को पूरा करने में तीन घंटे का समय लगता है, सामान्य चाल से तीन सौ किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? कहा गया पचहत्तर को पहले एक स्पीड से गई होगी, पचहत्तर को एस से गई। अब कहा गया फिर दस ज़्यादा से जाने लगती है, यानी पचहत्तर को अगले नब्बे को, यानी नब्बे को एस प्लस टेन से हो गई और टाइम कितना लगा? तीन घंटे। आपसे कहा गया सामान्य चाल से तीन सौ जाना है, यानी तीन सौ को एस से जाने पे, यानी तीन सौ बटे एस टाइम की वैल्यू पूछी, यानी तीन सौ बटे एस की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, आप एक बात बताओ, अगर तीन से मैं काट दूँ तो ये आएगा पच्चीस बटे एस प्लस तीस बटे एस प्लस टेन बराबर एक। ठीक है, ये तो हो जाएगा। अब इसको आप ऑप्शन से भी सॉल्व कर सकते हो। देखो अगर तीन सौ बटे एस बराबर पाँच घंटे पंद्रह मिनट ले तो ये कितना हो जाएगा, पाँच सही एक बटे चार यानी छब्बीस बटे चार, जो कि कटेगा नहीं तीन सौ से। अभी बाद में समझ है समझना, पहले इसको सॉल्व कर लो। तो इसको सॉल्व करोगे पच्चीस एस प्लस ढाई सौ प्लस तीस एस यानी पचपन एस और प्लस ढाई सौ, ये बराबर S into S plus ten इधर हो जाएगा, यानी S square plus ten S, यानी एस स्क्वायर माइनस पैंतालीस एस, ठीक है, और माइनस ढाई सौ बराबर जीरो। ढाई सौ के दो फैक्टर जिनको घटाने पे पैंतालीस है, आप कहेंगे पचास और पाँच, यानी एस की वैल्यू पचास हो जाएगी, क्योंकि एस माइनस पैंतालीस इंटू एस एस माइनस पचास इंटू एस प्लस पाँच बराबर जीरो, तो एस माइनस पचास बराबर जीरो करोगे तो एस बराबर पचास आ जाएगा, और एस प्लस पाँच बराबर जीरो करोगे तो एस बराबर माइनस पाँच होगा, जो कि पॉसिबल नहीं है, तो एस बराबर पचास होगा। अब एस बराबर पचास तो तीन सौ बटे एस पूछा गया, यानी पचास डिवाइड कर दो। आप ऑप्शन वैल्यू पुटिंग से भी कर सकते हो। अब आपको ये पता होना चाहिए कि वैल्यू कैसे पुट करनी है, ठीक है। मुझे करना होता है मैं यहाँ के बाद वैल्यू पुटिंग से करता, क्वाड्रेटिक ना सॉल्व करता। मैं कहा क्या गया, एक रेलगाड़ी सुबह आठ बजे स्टेशन ए से निकलती है और दोपहर बारह बजे स्टेशन बी पर पहुंचती है। एक कार सुबह साढ़े आठ बजे स्टेशन बी से निकलती है और स्टेशन ए पर उसी समय पहुंचती है जब रेलगाड़ी स्टेशन बी पर पहुंचती है। वह एक दूसरे से किस समय मिलती है ये पूछा गया। देखो दो स्टेशंस की बात की गई, this one is station A और this one is station B. कहा गया ट्रेन आठ बजे निकलती है और बारह बजे पहुंच जाती है, यानी कि टाइम जो लेता है ट्रेन जो लेती है वो चार घंटे का लेती है। ट्रेन यहाँ से ए से बी की तरफ जाती है, जब ए से बी तक जाती है बारह बजे पहुँचती है। अब जो कार है वो साढ़े आठ बजे निकलती है, कितने बजे? साढ़े आठ बजे।
कौन है? कार। ये कितने बजे यहाँ पहुँचते हैं? बारह बजे, यानी इसको कितने घंटे लगे? साढ़े तीन घंटे। आप जो दोनों टाइम है उनका एलसीएम ले लो, चार और साढ़े तीन का, तो चौदह आएगा। आप टोटल दूरी एक सौ चालीस मान लो। अगर टोटल दूरी एक सौ चालीस है, कार चार घंटे में ट्रेवल कर रही है, यानी उस ट्रेन चार घंटे में ट्रेवल कर रही है, यानी इसकी स्पीड पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे हो गई। और जो कार है वो साढ़े तीन में एक सौ चालीस चलती है, यानी कि एक सौ चालीस बटे साढ़े तीन, यानी कि चालीस इसकी स्पीड हो जाएगी। किसकी? कार की। कार हो गई चालीस, ट्रेन हो गई पैंतीस। आपने कहा जब कार शुरू हुई ना उसके आधे घंटे पहले तक ट्रेन यहाँ कहीं आ चुकी होगी, ट्रेन चल चुकी, ट्रेन की स्पीड है पैंतीस, आधे घंटे में साढ़े सत्रह तय कर लिया होगा, यानी अब उनके बीच की दूरी यहाँ पे अब आपकी ट्रेन है और यहाँ पे कार, और बच चुके हैं साढ़े आठ, यानी अब दूरी कितनी बची? एक सौ चालीस माइनस सत्रह पॉइंट पाँच, यानी एक सौ बाईस पॉइंट पाँच की दूरी है। और अब जो है वो एक दूसरे की तरफ किस स्पीड से आएंगी? रिलेटिव स्पीड से। एक की स्पीड पैंतीस है, एक की चालीस, यानी कि रिलेटिव स्पीड चालीस प्लस पैंतीस पचहत्तर हो जाएगी, यानी एक सौ बाईस पॉइंट पाँच को पचहत्तर से तय करने में एक सौ बाईस पॉइंट पाँच बटे पचहत्तर घंटे का समय लगेगा। पाँच से काटोगे पंद्रह, पाँच से काटोगे चौबीस दशमलव पाँच, चौबीस पॉइंट पाँच बटे पंद्रह, यानी पाँच से फिर काट दोगे पाँच तिया पंद्रह, पाँच से चार दशमलव नौ आएगा, यानी साढ़े आठ बजे के बाद चार बटे नौ बटे तीन घंटे का समय लगने वाला है। अगर इतना घंटे तो मिनट में बदल लो, गुणे साठ कर लो, यानी बीस से गुणा हो जाएगा, यानी नौ सौ अट्ठानवे मिनट आ जाएगा। कितना? अट्ठानवे मिनट का समय लगेगा। कितने बजे के बाद? साढ़े आठ बजे के बाद। अट्ठानवे मिनट कितना होता है? एक आर, एक घंटे अड़तीस मिनट। साढ़े आठ बजे में मतलब इतने बा, देर बाद ये मिल जाएंगे एक दूसरे से। कहने का मतलब कि अगर एक सौ बाईस पॉइंट पाँच एक दूसरे की तरफ ट्रेवल करना है तो रिलेटिव स्पीड से ट्रेवल करेंगी, और वो कितने घंटे में मिल जाएंगे? एक घंटे अड़तीस मिनट में। आपको पता है साढ़े आठ से अगर एक घंटे बाद पूछें तो साढ़े नौ बजेगा, अड़तीस मिनट और बाद दस बज के आठ मिनट हो जाएंगे। तो दस बज के आठ मिनट पर वो एक दूसरे को मिलेंगे। रिलेटिव स्पीड का कॉन्सेप्ट था बस। नाव धारा का समय क्वेश्चन है, बहुत आसान सा प्रश्न है। कहा गया कोई नाव छः घंटे में धारा के विपरीत साढ़े सत्ताईस किलोमीटर की दूरी और धारा की दिशा में तैंतीस की दूरी तय करती है। इतने ही समय में ये नाव की धारा के विपरीत में छत्तीस किलोमीटर, धारा की दिशा में बाईस किलोमीटर की दूरी तय कर सकती है। यह नाव धारा के विपरीत छत्तीस किलोमीटर, धारा की दिशा में चौवालीस की दूरी कितने समय में तय करेगी? ध्यान से देखिए। हमसे हमने कहा कि धारा के विपरीत दिशा में स्पीड होती है बी माइनस एस, बोट की स्पीड माइनस स्ट्रीम की स्पीड। धारा की दिशा में होती है बी प्लस एस, नाव की स्पीड प्लस धारा की। पहला केस देखो, कहा गया सत्ताईस किलोमीटर की दूरी धारा की दिशा में तैंतीस, सॉरी विपरीत दिशा में सत्ताईस किलोमीटर, यानी सत्ताईस को बी माइनस एस से गई तो सत्ताईस बटे बी माइनस एस का समय लगा होगा। और धारा की दिशा में तैंतीस किलोमीटर, यानी कि तैंतीस किलोमीटर बी प्लस एस से, ये आपको लगा छः घंटे। कहा गया इतने ही समय में यानी छः घंटे में ही वो धारा की विपरीत दिशा में छत्तीस, यानी छत्तीस बटे बी माइनस एस, और 22 kilometre B plus S speed से तय करती है। ठीक है, आपसे कहा गया कि आपको निकालना कितना है, 36 किलोमीटर धारा के विपरीत दिशा में, यानी छत्तीस बटे बी माइनस एस प्लस चौवालीस किलोमीटर धारा की दिशा में, यानी चौवालीस बटे बी प्लस एस निकालना है। आप देखो पहले इन दोनों इक्वेशंस को देखो, इनको एक साथ बी माइनस एस वाला एक साथ लोगे तो छत्तीस बटे बी माइनस एस माइनस सत्ताईस बटे बी माइनस एस यानी नौ बटे बी माइनस एस हो जाएगा। तैंतीस बटे तैंतीस माइनस बाईस यानी कि ग्यारह बटे बी प्लस एस, यानी आप कह सकते हैं बी माइनस एस अनुपात बी प्लस एस नौ अनुपात ग्यारह, यानी बी हो गया आपका दस और एस हो गया ग्यारह, तो दस हो गया एक, एस हो गया एक। देखो सॉल्व करो तो ये हो जाएगा बी माइनस एस बटे बी प्लस एस बराबर नौ बटे ग्यारह, यानी देखो बी दस रखो और एस एक रखो तो दस एक ग्यारह, दस माइनस एक नौ। ठीक है, अब देखो ऐसे समझो, बी की वैल्यू दस आई, एस की वैल्यू बी माइनस एस नौ, बी प्लस एस ग्यारह, छत्तीस को बी माइनस एस से जाना है तो कितना समय लगेगा, चार घंटे। चौवालीस को बी प्लस एस से जाना है यानी ग्यारह से जाना है, कितने घंटे लगेंगे, चार घंटे। टोटल समय कितना लगेगा, चार घंटे प्लस चार घंटे आठ घंटे। एक लाइन का प्रश्न था। प्रश्न में क्या कहा गया, कहा गया ए को 160 की दूरी तय करने में बी की तुलना में आठ घंटे अधिक समय लगता है। ए अगर चाल दुगनी कर दे तो उसे बी की तुलना में तीन घंटे कम समय लग, तीन घंटे अधिक समय लगता है। तो बी की चाल ज्ञात करनी है। देखो 160 को ए जाता है तो 160 बटे अगर ए की स्पीड ए है और बी ए बी मान लो कि बी जो है वो टी टाइम लेता है 160 को ट्रेवल करने में, तो जो ए द्वारा लिया गया समय वो बी द्वारा लिए गए समय से आठ घंटे ज़्यादा है। अब कहा गया कि अगर ए भाई साहब अपनी स्पीड दो गुनी कर दे यानी एक सौ साठ बटे टू ए हो जाए तो इनको अब बी की तुलना में पाँच घंटे ज़्यादा लगते हैं, यानी बी टी घंटे लेता था तो टी से सॉरी तीन घंटे ज़्यादा लेते हैं, यानी टी प्लस थ्री घंटे लेते हैं। अब आपसे बी की चाल निकालनी, अब बी द्वारा लिया गया समय निकालोगे तो एक सौ साठ में उसी से डिवाइड कर दोगे चाल आ जाएगी। तो आप ए को गायब कर दो, ए को गायब करने के लिए दो से करना पड़ेगा डिवाइड, तो ये टी बटे दो आठ बटे दो, एक सौ साठ बटे टू ए की वैल्यू ये भी है, एक सौ साठ बटे टू ए की वैल्यू ये भी है, दोनों बराबर होंगे, यानी आपको दिया गया टी बटे दो धन चार बराबर हो गया टी धन तीन, यानी टी बटे दो बराबर एक, यानी टी बराबर दो हो जाएगा। अब टी बराबर दो हो गया, टी मतलब बी द्वारा 160 किलोमीटर को ले चलने में लिया गया समय, बी दो घंटे में 160 चल सकता है, तो बी की स्पीड कितनी हो जाएगी 160 बटे दो यानी 80। एक लाइन का प्रश्न। ये प्रश्न पाइप एंड सिस्टर्न का है जो कि मैंने करवा रखा है, आप जाके देख लेना, ठीक है। पाइप एंड सिस्टर्न का है और ये आपको करना भी है, ये आपके लिए होमवर्क मान लो, ठीक है, ये आपके होमवर्क है।
ऐसे प्रश्न आएंगे, क्या करना है, बहत्तर की स्पीड से बारह सेकंड में पार करते हैं ट्रेन की डिस्टेंस, पहले ट्रेन की लंबाई निकालोगे, बहत्तर को पहले मीटर पर सेकंड में बदलोगे तो बहत्तर गुणे पाँच बटे अठारह यानी बीस मीटर पर सेकंड उसकी चाल आ जाएगी। बीस मीटर पर सेकंड से बारह सेकंड में पार करती है, यानी कि ट्रेन की लंबाई कितनी हो जाएगी, बीस गुणे बारह यानी दो सौ चालीस, यानी दो सौ चालीस को ट्रेवल करने में वो बारह सेकंड का समय लगाती है। तो तीन सौ साठ मीटर लंबे पुल को, तीन सौ साठ मीटर लंबे पुल को पार करना होगा तो उसके द्वारा चली गई दूरी दो सौ चालीस प्लस तीन सौ साठ यानी कि छः सौ हो जाएगी। उसकी स्पीड है बीस मीटर पर सेकंड, तो छः सौ पार करने में छः सौ बट्टे बीस यानी तीस सेकंड का समय लगाएगी। बोलो क्लियर। अगले प्रश्न में कहा गया ये man can row a distance of eight kilometre down stream in a certain time and can row six kilometre up stream in same time. यानी आठ किलोमीटर वो धारा की दिशा में जाए, यानी आठ को वो बोट प्लस स्ट्रीम से जाए, या छः किलोमीटर को धारा की विपरीत दिशा में यानी छः बटे बी माइनस एस, तो टाइम सेम लगना है। यहाँ से सॉल्व करोगे तो बी प्लस एस बटे बी माइनस एस आठ बटे छः यानी चार बटे तीन आ जाएगा। अनुपात निकाल लेना तो three B plus three S, componendo dividendo लगा दो तो जोड़ोगे तो B plus S two B आएगा, नीचे घटाओगे तो टू एस आएगा, कट जाके बी बटे एस आ जाएगा सात बटे एक, यानी बी की वैल्यू सात हो गई, एस की वैल्यू एक हो गई। अब आपसे कहा क्या गया, सात मतलब सात ना मानना क्योंकि अभी रेशियो आया है, यानी सात एक्स मान लो, एक्स मान लो, ठीक है। कहा क्या गया, कहा गया यदि वो धारा की विपरीत दिशा में चौबीस किलोमीटर की दूरी, धारा की विपरीत दिशा में चौबीस जाने में उसे कितना समय लगेगा, चौबीस बटे धारा की विपरीत दिशा में चाल कितनी होती है, बी माइनस एस, यानी सात एक्स माइनस एक्स यानी कि सिक्स एक्स, और धारा की दिशा में उतनी दूरी यानी कि चौबीस को कितने से जाएगा, बी प्लस एस से यानी एट एक्स से, तो जो टाइम लगेगा एक से ही तीन बटे चार घंटे यानी सात बटे चार घंटे। तो आपसे पूछा क्या गया है, एक्स की वैल्यू यानी धारा की चाल, ये लिखा हुआ चार बटे एक्स, ये लिखा है तीन बटे एक्स, यानी सात बटे एक्स बराबर हो गया सात बटे चार, यानी एक्स बराबर कितना हो गया चार। ये पूछा गया। कहा गया अखिल यदि अपनी सामान्य चाल की तुलना में दस किलोमीटर प्रति घंटे धीमी चाल से गाड़ी चलाता है तो उसे डेढ़ सौ किलोमीटर की दूरी तय करने में तीस मिनट अधिक लगता है। यदि वह सामान्य चाल से पंद्रह की कम दूरी से मतलब कम स्पीड से चलाता है तो उसे नब्बे किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय। देखो कहा गया पहले वो एस से मान लो जाता था, अभी दस किलोमीटर प्रति घंटे कम कर दी, तो डेढ़ सौ किलोमीटर को ट्रेवल करने में वो तीस मिनट ज़्यादा समय लगाता है। कहने का मतलब समझिए, देखो ऐसे प्रश्नों को आपने कहा डेढ़ सौ को पहले एस से जाता था तो उसे टाइम लगता होगा डेढ़ सौ बटे एस, अभी जाता है वो दस किलोमीटर प्रति घंटा धीमी से, यानी अब जाता है डेढ़ सौ बटे एस माइनस टेन से, तो जो समय का अंतर आता है वो तीस मिनट का आता है, यानी कि जो ये समय है वो तीस मिनट ज़्यादा है, यानी आधे घंटे ज़्यादा है।
आपसे कहा गया सामान्य चाल से पंद्रह यानी एस माइनस पंद्रह से जाना है, नब्बे की दूरी तय करनी, कितना टाइम लगेगा। अब इसको सॉल्व कर लेना है। आपसे आपको दिया गया डेढ़ सौ बटे एस माइनस टेन माइनस डेढ़ सौ बटे एस बराबर एक बटे दो, यही तो दिया गया। आपको क्या दिया गया, डेढ़ सौ बटे एस माइनस टेन माइनस डेढ़ सौ बटे एस बराबर एक बटे दो। सॉल्व करोगे तो ये पंद्रह सौ आ जाएगा, पंद्रह सौ बटे S into S minus ten बराबर एक बटे दो, यानी आप कह सकते हैं S into S minus ten equal to पंद्रह सौ गुणे दो तीन हज़ार, तीन हज़ार को आप साठ गुणे पचास लिख सकते हो, यानी एस बराबर हो गया साठ, यानी स्पीड कितनी हो गई साठ। अब कहा गया इससे पंद्रह कम, साठ से पंद्रह कम यानी कि पैंतालीस में से जाना है, नब्बे दूरी जाना है, तो समय कितना लगेगा, नब्बे बटे पैंतालीस यानी दो घंटे। बात खत्म। कहा गया एक ही समय पर सुमन स्थान एक्स से वाई के लिए निकलती है और रेखा स्थान वाई से एक्स के लिए निकलती है। कहा क्या गया है, ये एक्स है, ये वाई है, ये सुमन है, ये है रेखा। रेखा इधर से इधर आती है, सुमन इधर से इधर जाती हैं। जब ये दोनों एक दूसरे से रास्ते में मिल जाती हैं, उसके बाद कहा गया रास्ते में मिलने के बाद सुमन और रेखा वाई और एक्स पर, यानी सुमन को वाई पे पहुंचना है, सुमन इस डायरेक्शन में जा रही है, इनको तीन घंटे बारह मिनट यानी तीन से ही एक बटे पाँच घंटे यानी पाँच या पंद्रह एक सोलह बटे पाँच घंटे इनको लगते हैं इधर जाने में। और इन बहन को एक घंटे अड़तालीस मिनट एक सही चार बटे पाँच घंटे यानी नौ बटे पाँच घंटे इन बहन को एक्स पे पहुंचने पे लगते रेखा को मिलने के बाद। रेखा की स्पीड दी गई है नौ, तो आपसे इनकी स्पीड पूछी। आपको मैं बता दूं अगर दोनों विपरीत दिशाओं में चल रही हैं, एक एक ही मतलब एक्स और वाई से, वाई से वाई और एक्स से, एक जा रही है एक्स से वाई, दूसरी जा रही है वाई से, वो कहीं पे मिल रही हैं। उसके बाद उनके द्वारा लिए गए समय का टी वन और टी टू हो, तो जो सुमन की स्पीड बटे रेखा की स्पीड होगी, यानी सुमन की स्पीड को एस माने बटे रेखा की स्पीड नौ बराबर हो जाएगा अंडर रूट में टी टू बटे टी वन। टी टू कौन सा हो जाएगा, टी टू कौन सा हो जाएगा, देखो टी वन ये वाला हो जाएगा, टी टू ये वाला हो जाएगा। टी टू बटे टी वन कितना हो जाएगा, टी टू नौ बटे पाँच बटे टी वन सोलह बटे पाँच, तो पाँच पाँच कट जाएगा, यानी यहाँ से आपका हो गया एस बटे नौ कितना हो जाएगा, नौ बटे सोलह हो जाएगा, ठीक है, नौ बटे सोलह, यानी कि एस बटे नौ बराबर तीन बटे चार, तीन बटे चार हो जाएगा। हमने सही किया है, टी टू बटे टी वन, एस बटे आर बराबर टी टू नौ बटे पाँच बटे सोलह बटे पाँच तीन बटे चार, ठीक है, यानी यहाँ से एस बराबर हो जाएगा सत्ताईस बटे चार, सत्ताईस बटे चार यानी कि ये नौ बटे पाँच ही हो रहा है, एक घंटे चार हो रहा है, ठीक है, तीन घंटे तीन सही एक बटे पाँच यानी पाँच पंद्रह एक सोलह बटे पाँच, एक सही चार बटे पाँच नौ बटे पाँच, ठीक है, नौ बटे सोलह तीन बटे चार यानी एस बराबर हो जाएगा सत्ताईस बटे चार यानी कि छः पॉइंट सात पाँच किलोमीटर प्रति घंटे। तो आपको जो फॉर्मूला याद रखना है वो याद रखना है एस वन बटे एस टू बराबर अंडर रूट में टी टू बटे टी वन। टी वन किसके द्वारा लिया गया समय है? एस वन वाले स्पीड से। टी टू किसके द्वारा लिया गया समय है? एस टू स्पीड से। ये ध्यान रखना मिलने के पश्चात। कहा गया कोई रेलगाड़ी बहत्तर की स्पीड से चलती है, अपने गंतव्य स्थान पर पंद्रह मिनट देरी से, नब्बे से जाती है, पाँच मिनट की देरी से पहुंचती है, यात्रा का सही समय। देखो अगर दूरी एस रही हो, एस को बहत्तर से जाने पर मान लो टाइम टी हो, मतलब जो निर्धारित टाइम हो वो टी घंटे का हो, टी से कितने घंटे ज़्यादा लेती है? पंद्रह मिनट, यानी टी प्लस एक बटे चार घंटे। अगर एस को नब्बे से जाए यानी एस बाई नाइन्टी, तो टी से कितने घंटे ज़्यादा लेती है? टी से पाँच मिनट देरी से, यानी टी से एक बटे बारह ज़्यादा लेती है। आपसे टी की वैल्यू पूछी गई है, यही तो पूछी गई, ठीक है। सही समय ज्ञात करना है। अब सही समय निकालने के लिए आप पहले घटा लो दोनों को, तो एस बटे बहत्तर माइनस एस बटे नब्बे, ये तो हो जाएगा। तो एस कॉमन आ जाएगा, तो एक बटे बहत्तर माइनस एक बटे नब्बे, एलसीएम लोगे तीन सौ साठ, यहाँ पे पाँच बटे तीन सौ साठ ये हो जाएगा, ये चार बटे तीन सौ साठ, यानी एस इंटू एक बटे तीन सौ साठ बराबर एक बटे चार माइनस एक बटे बारह, यानी कि ये दो बटे बारह यानी एक बटे छः हो जाएगा, यानी एस बराबर कितना हो जाएगा? साठ। अब एस बराबर साठ हो गया तो कहीं से भी टी की वैल्यू निकाल लो, यहाँ पे रख दो साठ बटे बहत्तर यानी कि पाँच बटे छः माइनस एक बटे चार बराबर टी, पाँच बटे छः घंटे कितना? पचास मिनट, एक बटे चार पंद्रह मिनट, पचास माइनस पंद्रह यानी पैंतीस minute. A takes two hours more than B to cover a distance of forty kilometre. अगर ए अपनी चाल दुगनी करता है तो अस्सी किलोमीटर तय करने में बी से डेढ़ घंटे ज़्यादा लेता है। बी को अपनी चाल से एक सौ बीस दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? बहुत आसान सा प्रश्न। कहा गया चालीस की दूरी तय करना है ए को तो चालीस बटे ए समय लगा होगा, चालीस को तय करना है बी को, चालीस बटे बी समय लगा होगा। कहा गया ए जो है बी से दो घंटे ज़्यादा समय लेता है, यानी ये समय बी से दो घंटे ज़्यादा है, बी द्वारा लिया गया। कहा गया अगर ए अपनी स्पीड दूनी कर दे यानी ए से टू ए हो जाए तो अस्सी दूरी ट्रेवल करने में, यानी अस्सी को टू ए से जाए तो अस्सी बटे टू ए, तो कहा गया बी से यानी कि बी भी अस्सी जा रहा है यानी अस्सी बटे बी, तो उससे डेढ़ घंटे का समय ज़्यादा लेता है, यानी डेढ़ घंटे का समय ज़्यादा लेता है। अब कहा गया बी को अपनी चाल से एक सौ बीस किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? देखो चालीस बटे ए ये भी लिखा, चालीस बटे ए ये भी लिखा, यानी ये देखो ये चालीस बटे ए ये भी है, चालीस बटे ए, दोनों को कर दो बराबर, दोनों को बराबर करोगे तो चालीस बटे बी धन दो बराबर अस्सी बटे बी धन डेढ़, यानी कि आप कह सकते हैं अस्सी बटे बी माइनस चालीस बटे बी, यानी चालीस बटे बी बराबर दो माइनस हाँ डेढ़, यानी कि वन बाई टू, यानी बी बराबर कितना हो जाएगा चालीस दूना अस्सी। बी की हो गई स्पीड अस्सी, एक सौ बीस जाना है तो एक सौ बीस बटे अस्सी यानी डेढ़ घंटे का समय लगेगा। एक लाइन का प्रश्न ये भी। मुझे नहीं समझ आता कि आप लोगों को कौन सी ट्रिक की ज़रूरत होती है, कहाँ पे ज़रूरत होती है, जो ट्रिक आपको जाननी बहुत ज़रूरी है तभी आप प्रश्न कर पाओगे। ये प्रश्न देख लो, एक नाव पाँच किलोमीटर अप स्ट्रीम जाती है, साढ़े सात किलोमीटर डाउन स्ट्रीम पैंतालीस मिनट, पाँच किलोमीटर डाउन स्ट्रीम ढाई किलोमीटर अप स्ट्रीम पच्चीस मिनट में। आपसे कहा गया छः किलोमीटर डाउन स्ट्रीम यानी डाउन स्ट्रीम स्पीड आपको निकालें। देखो आपको सीधे सीधे दिया गया पाँच किलोमीटर अप स्ट्रीम जाने में पाँच बटे यू का टाइम लगेगा, साढ़े सात किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाने में साढ़े सात बटे डी का टाइम लगेगा। टोटल टाइम है पैंतालीस मिनट का, पैंतालीस मिनट बोले तो तीन बटे चार घंटे का।
दूसरा इक्वेशन देखो, पाँच किलोमीटर डाउन स्ट्रीम गई यानी पाँच बटे डी गई, ढाई किलोमीटर अप स्ट्रीम गई टू पॉइंट फाइव बटे यू गई, समय लगा पच्चीस मिनट का, पच्चीस मिनट होता है पाँच बटे बारह घंटे। आपसे कहा गया छः किलोमीटर डाउन स्ट्रीम यानी छः बटे डी की वैल्यू निकालनी। देखो अगर इसको और इसको घटा दूं तो पाँच, सॉरी आपको निकालना है डाउन स्ट्रीम स्पीड यानी यू वाला कैंसिल करना है। यहाँ पे पाँच बटे यू है, यहाँ पे ढाई बटे यू, तो दो से यहाँ पे गुणा कर दो तो दस बटे डी पाँच बटे यू बराबर दस बटे बारह, ये तो हो जाएगा। दस बटे डी प्लस पाँच बटे यू बराबर दस बटे बारह। आप दोनों को घटा दो तो यहाँ पे साढ़े सात बटे, एक मिनट, यहाँ पे साढ़े सात बटे डी है, यहाँ पे दस बटे डी, घटेगा तो दो पॉइंट पाँच बटे डी आएगा। यहाँ पे दस बटे बारह, यहाँ पे लिखा तीन बटे चार, तो दस बटे बारह माइनस तीन बटे चार को लिख सकते हैं नौ बटे बारह यानी एक बटे बारह हो जाएगा, यानी ढाई बटे डी बराबर एक बटे बारह यानी डी बराबर बारह गुणे ढाई तीस। अब डी बराबर तीस हो गया तो छः बटे डी निकालना था यानी छः बटे तीस, छः बटे तीस घंटे यानी एक बटे पाँच घंटे यानी बारह मिनट। लो कहा गया कोई नाव तीस किलोमीटर की दूरी धारा की विपरीत दिशा में तीन घंटे में, धारा की दिशा में एक घंटे, तीन घंटे में धारा की विपरीत दिशा में तीस किलोमीटर यानी कि धारा की विपरीत दिशा में तीन घंटे में तीस किलोमीटर, तीन घंटे में तीस किलोमीटर यानी धारा की विपरीत दिशा में स्पीड यानी कि अप स्ट्रीम स्पीड हो जाएगी तीस बटे तीन यानी दस। तीस किलोमीटर धारा की दिशा में एक घंटे में यानी धारा की दिशा में अगर एक घंटे में तीस किलोमीटर तो आप कहेंगे धारा की दिशा में स्पीड यानी डाउन स्ट्रीम स्पीड हो जाएगी तीस। आपसे कहा क्या गया है, यह नाव साठ किलोमीटर की दूरी कितने समय में, शांत जल में, यानी आपको बोट की स्पीड निकालना। आप हमेशा याद रखिए बोट की स्पीड बराबर होती है down stream speed plus up stream speed बटे दो, और अगर स्ट्रीम की स्पीड निकालनी हो तो होती है down stream speed minus up stream speed बटे दो। यानी कि नाव की चाल निकालनी है तो धारा की दिशा में चाल प्लस धारा की विपरीत दिशा में चाल बटे दो होता है, और अगर आपको धारा की चाल निकालना है, धारा की चाल बराबर होता है धारा की दिशा में चाल माइनस धारा की विपरीत दिशा में चाल बटे दो। आपको निकालना क्या, शांत जल में चाहिए यानी धारा की चाल चाहिए और नाव की चाल चाहिए, तो D plus U by two यानी कि तीस धन दस चालीस बटे दो यानी बीस इसकी स्पीड हो गई। बीस स्पीड से साठ किलोमीटर जाने में पूछा कि कितना समय लगेगा, साठ बटे बीस यानी तीन घंटे। इस प्रश्न को देखो, इस प्रश्न को अगर आप बेसिक से करने जाओगे तो टाइम लगेगा, हालांकि बेसिक से ही स्टार्ट करके देखो हम थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे। कहा गया कोई नाव किसी भी सिक्की क्या है, एक नाव किसी नदी में ए से बी के बीच राउंड ट्रिप यात्रा करती है, यानी ए से बी जाती होगी बी से ए आती होगी। कहा गया दूरी को टी घंटे में तय करती है। अब अगर एक साइड से धारा की दिशा में गई होगी तो दूसरी साइड से धारा की विपरीत दिशा में आई होगी। कहा गया अगर उसे इसी दूरी को तय करने में, ओ सॉरी, अगर स्थिर जल में इसकी स्थिर जल में इसकी चाल दो गुनी हो जाए तो उसे इसी दूरी को तय करने में अस्सी बटे एक सौ इकसठ टी का समय जितना पहले लगता था उसका अस्सी बटे एक सौ इकसठवां हिस्सा लगेगा। कहा गया स्थिर जल में इसकी चाल का नदी की चाल से अनुपात बताना है। देखो आसानी से देखो, आप एक बात बताओ, अगर ए से बी तक दूरी कुछ भी हो, मान लो डी दूरी हो, तो डी को गई कितने में होगी, डी बटे बी प्लस एस से मान लो गई बोट प्लस स्ट्रीम की स्पीड से, आई होगी डी बटे बी माइनस एस से, तो इतना टाइम लगा होगा, टोटल टाइम इतना होगा। इसका अस्सी बटे एक सौ इकसठ गुना लगेगा अगर हम बी को दो गुना कर दें, यानी डी बटे बी को दो गुना कर देंगे बोट की स्पीड शांत जल में, तो टू बी प्लस एस से जाएगी और टू बी माइनस एस से वापस आएगी। नॉर्मल सा बेसिक सा जो भी कॉन्सेप्ट पढ़ते आए हैं उसी पे ही क्वेश्चन बन गया। अब कहा कि स्थिर जल में इसकी चाल का नदी की चाल से अनुपात ज्ञात करो। अब आप ऑप्शन पे आ जाओ, ये आपको जो पहली स्पीड दी जाएगी वो बी की वैल्यू दी जाएगी, दूसरा अनुपात जो दिया जाएगा एस। अगर मैं पहला अनुपात ग्यारह अनुपात एक लूँ तो आप कहेंगे ये कितना हो जाएगा, देखो डी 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 तो सब जगह कट गया, कोई मतलब ही नहीं है। अब अगर मैं यहाँ पे लिखूँ ग्यारह एक बारह, तो पहला ऑप्शन बन रहा है, देखो अगर बी बराबर ग्यारह रखूँ एस बराबर एक, तो पहला बन रहा है एक बटे बारह धन एक बटे दस, यानी कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पाँच बटे साठ, ये हो गया छः बटे साठ, यानी ग्यारह बटे साठ आना चाहिए। ग्यारह बटे साठ का अस्सी बटे एक सौ साठ गुना पूछा गया है, अस्सी बटे एक सौ इकसठ गुना, ठीक है। ये कहा गया अगर इधर मैं पुट करूँ तो ये कितना हो जाएगा, एक बटे बाईस एक तेईस प्लस एक बटे बाईस माइनस एक इक्कीस, सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा बाईस तेईस चौवालीस बटे इक्कीस गुणे तेईस, ये तो हो जाएगा। देखो यहाँ से जीरो कटा, यहाँ से जीरो कटो, दो चौको आठ, दो तिया छः, ये चौवालीस बटे एक सौ इकसठ गुणे तीन पहले आ रहा था एक साइड, एक सौ इकसठ गुणे तीन, एक सौ इकसठ गुणे तीन, एक सौ इकसठ आपको पता है तेईस गुणे सात है, तो ये लिखो तेईस गुणे सात यानी तेईस लिख लो, और गुणे सात, सात और तीन और गुणे में है यानी इक्कीस। देखो चौवालीस बट्टे तेईस गुणे इक्कीस इधर की भी वैल्यू आई, चौवालीस बट्टे तेईस गुणे इक्कीस इधर की, यानी बी की वैल्यू ग्यारह हो गई, एस की वैल्यू एक, तो अनुपात हो गया ग्यारह अनुपात एक। नॉर्मल सा ऑप्शन वैल्यू पुटिंग से कर सकते। कोई कार एक सौ चौवालीस की दूरी एक पॉइंट आठ घंटे में, स्पीड कितनी हो जाएगी एक सौ चौवालीस बटे एक पॉइंट आठ, तो अट्ठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, यानी स्पीड हो गई अस्सी। अब कहा गया बीस परसेंट अधिक चाल से बीस परसेंट अस्सी का कितना होता है, सोलह बढ़ा दो यानी छियानबे अब स्पीड हो गई। दूरी कितना ट्रेवल करनी है, एक सौ चौवालीस का दो गुना यानी कि दो सौ अट्ठासी, छियानवे की स्पीड से दो सौ अट्ठासी, दो सौ अट्ठासी बटे छियानवे यानी तीन घंटे, छियानवे गुणे तीन होता है यानी तीन घंटे। दस सेकंड का प्रश्न। अड़तालीस की चाल से चलती रेलगाड़ी उसी दिशा में बारह की चाल से चलते व्यक्ति को अट्ठारह सेकंड में, अड़तालीस से वो चल रही थी, बारह से व्यक्ति, यानी अड़तालीस माइनस बारह उनकी रिलेटिव स्पीड, यानी उनकी रिलेटिव स्पीड हो गई छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटे, अड़तीस माइनस अड़तालीस माइनस बारह। अब किलोमीटर प्रति घंटे में मीटर पर सेकंड में बदल लो, यानी पाँच बटे अट्ठारह से कर दो गुणा, यानी उसकी स्पीड हो जाएगी छत्तीस गुणे पाँच बटे अट्ठारह, यानी कि दस मीटर पर सेकंड रिलेटिव स्पीड। और इस दस मीटर पर सेकंड से वो किसी को पार करती है, किसी व्यक्ति को अट्ठारह सेकंड, यानी आपको पता है स्पीड, आपको पता है टाइम, तो आ जाएगी डिस्टेंस, स्पीड गुणे टाइम। और जो डिस्टेंस आएगी व्यक्ति को पार करने में वो अपनी अपनी लंबाई के बराबर ही तय करेगी, यानी जो डिस्टेंस ट्रेवल्ड आएगी वो ट्रेन की लंबाई हो जाएगी, यानी दस की स्पीड से अट्ठारह, यानी दस गुणे अट्ठारह एक सौ अस्सी मीटर हो गई ट्रेन की लंबाई।
अब आपसे कहा गया और विपरीत दिशा में चलती महिला को 12 सेकंड में पार करती है, महिला की चाल बताओ। आपने कहा कि ट्रेन की लंबाई है 180 मीटर, उसकी गति है 48, ये 48 है, ठीक है। इधर से महिला आ रही है, महिला मतलब कि महिला मैं M A H I L A लिखूंगा, 48 से वो इधर जा रही है, महिला अपोजिट दिशा में 12 सेकंड में पार करती है। अब एक बार बताओ, महिला को पार करने में, जब पुरुष को पार करने में वो अपनी लंबाई के बराबर ही तय करती है, तो महिला को पार करने में 14 मीटर मोटी महिला ना हो या 14 मीटर महिला मोटा पुरुष, तो अगर हम नगण्य मानते हैं यानी कि जीरो मानते हैं उसकी चौड़ाई को, जितना दूरी तय करना होती है अपनी दूरी के बराबर ही मान लेते हैं, ठीक है, उसकी लंबाई जीरो मान लेते हैं। अब जैसे पुल होता है तो पुल की लंबाई जोड़ देते हैं। अब महिला और पुरुष की क्या लंबाई, चौड़ाई जीरो मान लेते हैं, तो महिला को पार करने में बारह सेकंड का टाइम लगता है। बारह सेकंड का अगर टाइम लगता है, आप कहेंगे उसकी स्पीड अड़तालीस है, विपरीत दिशा में महिला, यानी उनकी रिलेटिव स्पीड जो हो जाएगी वो S one plus S two हो जाएगी। लेकिन आपको पता है डिस्टेंस, आपको पता है इस टाइम, तो स्पीड यहाँ से भी तो निकल सकती है एक सौ अस्सी बटे बारह, यानी कि पंद्रह मीटर पर सेकंड महिला को पार करते हुए रिलेटिव स्पीड रही होगी पंद्रह मीटर पर सेकंड, तो किलोमीटर प्रति घंटे में कितना हो जाएगा, अट्ठारह बटे पाँच से गुणा कर दो, यानी अट्ठारह बटे पाँच से चौवन किलोमीटर प्रति घंटे। और आपने कहा था कि जो स्पीड होगी वो S one plus S two यानी अड़तालीस प्लस महिला की स्पीड के बराबर होगी, यानी अड़तालीस प्लस महिला की स्पीड बराबर चौवन, तो महिला की स्पीड कितनी हो जाएगी चौवन माइनस अड़तालीस, यानी महिला महिला की स्पीड कितनी हो जाएगी छः किलोमीटर प्रति घंटे। कोई रेलगाड़ी एक समान चाल से साढ़े चार सौ किलोमीटर की दूरी तय करती है। रेलगाड़ी की स्पीड पाँच किलोमीटर प्रति घंटे अधिक होती, समान दूरी तय करने में एक घंटे कम समय लगता। सामान्य चाल से चलते हुए तीन सौ पंद्रह की दूरी कितने देर? आपने कहा साढ़े चार सौ, अगर वो एस से जाती है साढ़े चार सौ बटे एस लगता है। कहा गया पाँच किलोमीटर प्रति घंटे अधिक होती, यानी साढ़े चार सौ बटे एस माइनस फाइव से जाती तो टाइम एक घंटे कम लगता है, यानी कि इन दोनों का अंतर एक घंटे। आपसे कहा गया तीन सौ पंद्रह को एस से जाने में, यानी तीन सौ पंद्रह बटे एस की वैल्यू पूछी गई। देखो आप बताओ एस और एस माइनस फाइव दोनों अगर फैक्टर बनाने हैं साढ़े चार सौ के, तो आप कहेंगे एस बराबर पचास हो जाएगा, क्योंकि देखो पचास भी फैक्टर है, पैंतालीस, पचास से साढ़े चार सौ देख लो कि एस पचास रखने पे सेटिस्फाई हो रहा है, तो यहाँ पे नौ आ जाएगा, पैंतालीस से डिवाइड करेंगे दस, तो कितना आ जाएगा एक, यहाँ पे एस प्लस फाइव कर लें, सॉरी ठीक है एस प्लस फाइव ऐसे देखो यहाँ पे एस प्लस फाइव कर लेना, क्योंकि पाँच किलोमीटर ज़्यादा होती तब कहा गया। अब देखो एस और एस प्लस फाइव दोनों फैक्टर होने चाहिए साढ़े चार सौ के, तो एस बराबर पैंतालीस रख लो, एस बराबर पैंतालीस रखोगे तो साढ़े चार सौ बटे पैंतालीस दस हो जाएगा, साढ़े चार सौ बटे पचास नौ हो जाता, दस माइनस नौ एक, यानी एकदम सही है, एस बराबर पैंतालीस हो गया। अब पैंतालीस की स्पीड से तीन सौ पंद्रह जाना है, यानी तीन सौ पंद्रह बटे पैंतालीस समय लगेगा, पैंतालीस सत्ते तीन सौ पंद्रह यानी सात घंटे। तो वैल्यू पुटिंग यानी वैल्यू पुटिंग जो होती है, वैल्यू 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 जो भी बोलो, वो पुटिंग से आप आसानी से कर सकते हैं। ए और बी दो स्थान है जो एक दूसरे से 45 किलोमीटर दूर स्थित हैं। ए यहाँ पे है, बी यहाँ पे है, दोनों के बीच की दूरी 45 किलोमीटर है। कहा गया स्थान ए से कार चलना शुरू होती है, उसी समय पर स्थान बी से दूसरी कार, यानी इधर से ये, इधर से ये चलना शुरू हो जाती है। कहा गया यदि वो समान दिशा में चलती है तो साढ़े चार घंटे में मिलती हैं और एक दूसरे की ओर चलती है तो सत्ताईस मिनट में मिलती है। तेज चलने वाली कार की चाल ज्ञात करो। देखो अगर वह एक दूसरे के विपरीत दिशा में जाएंगे, यानी एक इस साइड में एक इस साइड में, तो उनकी रिलेटिव स्पीड हो जाएगी एस बराबर S one minus S two. और अगर एक दूसरे की तरफ चलेंगी तो एस बराबर हो जाएगा, यानी एस डैश बराबर हो जाएगा S one plus S two. आपने कहा कि अगर हम S one minus S two से यानी एक ही दिशा में चलते हैं तो कितने घंटे, साढ़े चार घंटे, साढ़े चार घंटे मतलब फोर पॉइंट फाइव आवर। तो S one minus S two आपको पता है स्पीड है, दूरी है पैंतालीस किलोमीटर और टाइम लग रहा है साढ़े चार घंटे, साढ़े चार घंटे, साढ़े चार से पैंतालीस यानी स्पीड कितनी हो जाएगी, डिस्टेंस पैंतालीस बटे टाइम, यानी कि पैंतालीस बटे साढ़े चार, यानी कि speed S one minus S two कितना हो जाएगा, पैंतालीस बटे साढ़े चार यानी कि दस। और अगर एक दूसरे की तरफ चलती है तो कितना मिनट लगता है, सत्ताईस मिनट। सत्ताईस मिनट कितना होता है, आप सत्ताईस मिनट कहेंगे कि कितना हो जाएगा, नाइन एस बाई ट्वेंटी और नाइन बाई ट्वेंटी आर. आप कह रहे हैं पैंतालीस किलोमीटर को चलने में अगर नौ बटे एक दूसरे की तरफ चल रही हैं तो किस स्पीड से चलेंगी, S one plus S two से, यानी यहाँ से S one plus S two बराबर आ जाएगा पैंतालीस किलोमीटर की दूरी, वो कितनी देर में, सत्ताईस मिनट। सत्ताईस मिनट होता है नौ बटे बीस घंटे, तो यहाँ से नौ से एक कटेगा पाँच, यानी S one plus S two सौ हो जाएगा। अब आपसे कहा गया तेज चलने वाले की कार की स्पीड बताओ, S one minus S two है दस, S one plus S two है सौ, दोनों जोड़ेंगे तो टू एस वन बराबर हो जाएगा एक सौ दस, यानी एस वन बराबर पचपन। नॉर्मल सी बात। अब अगर ये समझना है आपको एक दूसरे की तरफ चलेंगी तो रिलेटिव स्पीड हो जाएगी S one minus S two, sorry एक दूसरे के विपरीत चलेंगी, सॉरी यार एक दूसरे की मतलब एक ही तरफ चलेंगी तो उनकी relative speed S one minus S two, अगर एक दूसरे की तरफ आएंगी तो S one plus S two हो जाएगा। S one plus S two से पैंतालीस तय करने में अगर नौ बटे बीस घंटे लगते हैं तो S one plus S two की वैल्यू कितनी हो जाएगी, डिस्टेंस अपॉन टाइम। ऐसे अगर पैंतालीस किलोमीटर को S one minus S two से चलने में साढ़े चार घंटे समय लगता है तो S one minus S two कितना हो जाएगा, पैंतालीस बटे साढ़े चार। S one minus S two आ गया, S one plus S two, दोनों को जोड़ देना, काम खत्म। और this one is your last question, what is asked in this this question. कहा कि स्थिर जल में किसी मोटर बोट की स्पीड बीस है, यानी बी बराबर बीस दे दिया गया। धारा की दिशा में डेढ़ सौ किलोमीटर फिर शुरुआती बिंदु पर वापस आती है, यानी डेढ़ सौ अगर धारा की दिशा में गई तो वापस आई होगी धारा के विपरीत दिशा में, यानी बीस प्लस एस से अगर गई तो बीस माइनस एस से वापस आई होगी, और जो टोटल टाइम लगा वो सोलह घंटे का लगा। आपको एस की वैल्यू बतानी है, बोलो क्लियर।
एस की वैल्यू। अब एक बात बताओ, डेढ़ बीस प्लस एस और बीस माइनस एस दोनों को फैक्टर बनाना है किसका, डेढ़ सौ का। अब अगर हम छः रखें यहाँ पे तो छब्बीस का डेढ़ सौ का फैक्टर है या चौदह, नहीं। अगर चौ चार रखें चौबीस और सोलह है, नहीं। अगर आठ रखें तो अट्ठाईस और बारह है, नहीं। एस बराबर पाँच रखें पच्चीस भी है बीस भी है। देखो पच्चीस रखोगे तो यहाँ पे छः हो जाएगा, यहाँ पे कितना रखोगे बीस माइनस पाँच पंद्रह रखोगे, पंद्रह से इसमें डिवाइड होगा दस, तो छः प्लस दस सोलह हो जाएगा। तो एस बराबर कितना हो जाएगा, वैल्यू पुटिंग से मैंने कर लिया पाँच। अगर वैल्यू पुटिंग से नहीं करना चाहते आप क्वाड्रेटिक सॉल्व करना पड़ता तो यहाँ पे डेढ़ सौ इंटू बीस और डेढ़ सौ इंटू बीस यानी कि तीन हज़ार तीन हज़ार छः हज़ार हो जाता, और बटे बीस प्लस एस इंटू बीस माइनस एस, इससे भी हो जाता, हालांकि ये बराबर हो जाता सोलह। ठीक है, सोलह से काटते देखो आठ से काटो, आठ से कटता आठ दूनी सोलह, आठ से ये कटता कितना हो जाता आठ सत्ते छप्पन, आठ पंजे साढ़े सात सौ, दो से ये कटता कितना हो जाता तीन सौ पचहत्तर, यानी चार सौ माइनस एस स्क्वायर बराबर कितना हो जाता तीन सौ पचहत्तर, यानी कि चार एस स्क्वायर बराबर चार सौ माइनस तीन सौ पचहत्तर यानी पच्चीस, यानी एस बराबर पाँच हो जाता, बात खत्म। तो भैया these were the questions और जो टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस से आपके पूछे गए थे। टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस के मुझे लगता है सारे टाइप के क्वेश्चंस जो पूछे गए थे वो मैंने कवर कर दिए, सारे क्वेश्चन ही कवर कर दिए। ठीक है, तो आप ये मान के चलिए कि इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। कौन से एग्जाम, कौन से एग्जाम में आएंगे, जो अपकमिंग एग्जाम है। कौन से अपकमिंग एग्जाम, कौन कौन से अपकमिंग है, सीजीएल हो, CHSL हो, CPO हो, ठीक है, MTS हो, कोई सा हो, सब में इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे। और अगर आपने ये पढ़ा है अच्छे से सारे टाइप के, मैंने कोशिश करी है कि थोड़ा बेसिक से जाऊं, हालांकि स्टार बैच की क्लासेज अभी नहीं आ रही हैं, स्टार बैच की क्लासेज भी ख़त्म करनी है, क्योंकि मैं घर आया हूँ तो इस वजह से थोड़ा टाइम भी नहीं मिल पा रहा, एग्जाम भी है अपना तो उसमें भी टाइम नहीं मिल पा रहा है, तो थोड़ा टाइम किल हो गया। लेकिन हालांकि मैं कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी ख़त्म किया जाए आपकी सारी चीज़ें। ठीक है, अब आपको कौन सा टॉपिक चाहिए वो कमेंट सेक्शन में बताना, होमवर्क का आंसर देना, वीडियो पसंद आएगी लाइक करना, पीडीएफ टेलीग्राम पे मिलेगा, Telegram Channel ज्वाइन करना। That's all for today, bye bye, take care, all the best for your all exams. Vande Mataram.